अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम शहरियार है और आप देख रहे हैं techreviewspk। सो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सैमसंग गैलेक्सी की S21 series के बारे में, जो कि कुछ ही देर पहले सैमसंग ने ऑफिशियली लॉन्च कर दी है। इस वीडियो में हम Samsung Galaxy S21 and S21 Plus के बारे में बात करेंगे and Samsung Galaxy S21 Ultra के ऊपर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप इन पर्टिकुलर उस फ़ोन में इंटरेस्टेड हैं तो आप उस वीडियो को जाके देख सकते हैं। Samsung Galaxy S21 and Samsung Galaxy S21 Plus में हमें काफ़ी डिफरेंसेस देखने को मिल जाते हैं। मोस्टली जब सैमसंग अपनी फ्लैगशिप सीरीज़ को लॉन्च करता है, जैसे last year Samsung Galaxy S20 series को लॉन्च किया गया था, तो उसमें हमें Samsung Galaxy S20 and S20 Plus में ऑलमोस्ट सेम स्पेक्स देखने को मिली थी। सारा कुछ सेम ही था, जस्ट साइज़ का डिफरेंस था और बैटरी का डिफरेंस था। बट इस दफ़ा हमें काफ़ी और चीज़ों में डिफरेंस देखने को मिलेगा। बाकी दोनों फ़ोन में जो डिफरेंस है वो भी मैं आपको बताता जाऊंगा। एंड इस दफ़ा प्राइसिंग भी डिफरेंट रखी गई है, जिसके ऊपर हम डिटेल में बात करेंगे वीडियो में आगे चल के। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं डिज़ाइन की। तो डिज़ाइन इस दफ़ा हमें काफ़ी प्रीमियम देखने को मिल जाएगा। बैक पे हमें ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जिसमें हमें डिफरेंट कलर स्कीम्स देखने को मिलेगी। कलर्स की बात करें तो सैमसंग गैलेक्सी S21 में हमें फोर कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगी, phantom violet, phantom grey, phantom white and phantom pink. Personally मुझे फैंटम वॉयलेट वाला कलर काफ़ी पसंद आया। ये डिज़ाइन मुझे लास्ट ईयर वाले डिज़ाइन से काफ़ी ज़्यादा पसंद आए हैं। डिफरेंस की बात करें तो Samsung Galaxy S21 Plus में हमें ग्लास की बैक देखने को मिलेगी and Samsung Galaxy S21 में हमें पॉलीकार्बोनेट यानी प्लास्टिक की बैक देखने को मिलेगी। डिस्प्ले साइज़ की बात करें तो Samsung Galaxy S21 में हमें 6.2 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलेगा and Samsung Galaxy S21 Plus में हमें 6.7 इंच का डिस्प्ले देखने को मिलेगा, जो कि दोनों सुपर एमोलेड डिस्प्ले हैं। बट इस दफ़ा हमें रेजोल्यूशन फुल HD plus की देखने को मिलेगी दोनों डिवाइसेस में, जो कि एक डाउन साइड है। वैसे हो सकता है काफ़ी लोग इस चीज़ को नोटिस ना करें। एंड दोनों फ़ोन में हमें 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट की ऑप्शन देखने को मिल जाएगी, बट इस दफ़ा हमें अडाप्टिव 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट की ऑप्शन देखने को मिलेगी। मतलब कि आपका फ़ोन 48 हर्ट्ज़ से 120 हर्ट्ज़ पे कहीं ना कहीं घूमता रहेगा, डिपेंडिंग ऑन कि आप फ़ोन में क्या यूज़ कर रहे हैं। एंड इससे आपको जो बेनिफिट मिलेगा कि आपकी बैटरी लाइफ इंप्रूव हो जाएगी। बट पता नहीं ओवरऑल फ़ोन यूज़ करते वक्त ये फ़ोन बैटरी स्मूथ वाली फील देगा या नहीं। अब बात करते हैं प्रोसेसर की। इस दफ़ा एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि सैमसंग एक्सिनोस वाले चिपसेट के साथ फ़ोन्स को ऑफिशियली ग्लोबली लॉन्च करेगा, बट इस दफ़ा भी हमें डिफरेंट कंट्रीज़ में डिफरेंट प्रोसेसर देखने को मिलेंगे। पाकिस्तान में ये फ़ोन एक्सिनोस 2100 के साथ आएगा, जिसकी परफॉर्मेंस कहा जा रहा है कि ऑलमोस्ट सेम ही है जैसी हमें स्नैपड्रैगन 888 में देखने को मिल जाती है। बाकी जब फ़ोन आ जाएगा तो इस पर भी हमें काफ़ी वीडियोस देखने को मिल जाएंगी एंड ये दोनों फ़ोन 5G को फुली सपोर्ट करेंगे। एंड इस दफ़ा दोनों फ़ोन में हमें गोरिल्ला ग्लास विक्टस की प्रोटेक्शन देखने को मिलेगी, यानी गोरिल्ला ग्लास 7 की दोनों फ़ोन में हमें प्रोटेक्शन देखने को मिल जाएगी। बैटरी साइज की बात करें तो Samsung Galaxy S21 में हमें 4000 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी, जबकि Samsung Galaxy S21 Plus में हमें 4800 mAh की बैटरी देखने को मिलेगी।
वेरिएंट्स की बात करें तो ये दोनों फ़ोन eight G B RAM slash two fifty six G B वाले स्टोरेज के साथ पाकिस्तान में लॉन्च किए जाएंगे, बल्कि लॉन्च हो चुके हैं, आप प्री ऑर्डर भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं कैमराज़ की। तो कैमराज दोनों डिवाइसेस में हमें सेम ही देखने को मिल जाएंगे। मेन सेंसर हमें 12 मेगापिक्सल का देखने को मिल जाएगा, एक 12 मेगापिक्सल का ultra wide angle lens and एक 64 मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस। एंड ये दोनों डिवाइसेस 8K video recording को सपोर्ट करती हैं। एंड 8K video recording का रिजल्ट इतना कोई ख़ास अच्छा नहीं होगा क्योंकि 8K video recording 64 megapixel के मैक्रो लेंस से की जाएगी। अब बात करते हैं इस फ़ोन की पाकिस्तान में प्राइस की, जिसको देख के मैं थोड़ा डिसअपॉइंट हुआ था। Samsung Galaxy S21 की प्राइस पाकिस्तान में one lakh seventy thousand P K R रखी गई है, जबकि Samsung Galaxy S21 Plus की प्राइस पाकिस्तान में one lakh ninety five thousand P K R रखी गई है, जो कि मेरे ख्याल से ज़्यादा है, क्योंकि अगर देखा जाए तो इस दफ़ा internationally Samsung Galaxy S21 की प्राइस सेवन नाइन्टी नाइन डॉलर रखी गई है and Samsung Galaxy S21 Plus की प्राइस nine hundred and ninety nine dollar रखी गई है। तो अगर मैं लास्ट ईयर से कंपेयर करूं तो last year Samsung Galaxy S21 की प्राइस nine hundred and ninety nine dollar थी, जिसको पाकिस्तान में जब ऑफिशियली लॉन्च किया गया था तो उसकी price one lakh sixty five thousand P K R रखी गई थी। तो अब इवन के प्राइस ड्रॉप होने के बावजूद पाकिस्तान में इस फ़ोन को, इस फ़ोन की प्राइस ज़्यादा रखी गई है, जो कि मेरे ख्याल से थोड़ा सा मुझे समझ नहीं आई, क्योंकि अगर Samsung Galaxy S20 fan edition की बात करें तो उस फ़ोन की price six hundred and ninety nine dollar है इंटरनेशनली एंड पाकिस्तान में उस फ़ोन को one lakh twenty thousand P K R में रखा गया था, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी एक अच्छी प्राइसिंग रखी गई थी। And Samsung Galaxy S21 की प्राइस seven hundred and ninety nine dollar रखी गई है इंटरनेशनली एंड पाकिस्तान में इस फ़ोन की price one lakh seventy thousand P K R है, जो कि मेरे ख्याल से ज़्यादा है। अगर देखा जाए तो इस फ़ोन की प्राइस मेरे ख्याल से वन लाख फोर्टी या फोर्टी फाइव या फिफ्टी तक होनी चाहिए थी, मेरे ख्याल से वो इस फ़ोन के लिए जस्टिफाइबल होती। बाकी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं और आपके ख्याल से ये जो पाकिस्तान में इस फ़ोन की प्राइसिंग रखी गई है वो आपके ख्याल से ठीक है या नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में इतना ही, इंशाल्लाह आपसे बात होगी किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।